हेलो फ्रेंड, मैं Lingaraj Patel, मेरा चैनल में आप सबका स्वागत करता हूँ। आज मैं आप सबके लिए और एक नया रेसिपी लेके आया हूँ। दोस्तों, आज हम बनाएंगे kala chana का चाट, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और हमारे शरीर के लिए भी बहुत ही हेल्दी होता है। आज मैं ये रेसिपी को कैसे बनाऊंगा ये जानने के लिए आप वीडियो के लास्ट तक बने रहें और वीडियो को फुल वॉच करें। दोस्तों, अगर आप इसको मॉर्निंग का ब्रेकफास्ट में बना के खाते हैं तो ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगा। आप अगर इसको सही तरीके से बनाते हैं तो ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसीलिए दोस्तों, आज मैं कैसे बनाऊंगा ये जानने के लिए आप वीडियो को अच्छी तरह से देखते रहिए। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए दोस्तों, यह kala chana, इसको हमने पूरा रात भर पानी में भिगो कर रख दिया था। अभी अच्छी तरह से फूल गया है और हमने इसको अच्छी तरह से वॉश करके इसका सारा पानी को छान दिया है। अभी हम छाना हुआ चना को कुकर में डालेंगे और इसका ऊपर डालेंगे थोड़ा सा पानी, और पानी को डालने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच नमक, और नमक को डालने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे हल्का सा हल्दी पाउडर, और सबसे लास्ट में हम इसमें डालेंगे एक तेज पत्ता। अब हम इसका ढक्कन को लगा देंगे और इसको तीन से चार सीटी आने तक छोड़ देंगे। चार सीटी के बाद ये देखिए दोस्तों, अभी अच्छी तरह से बॉयल हो गया है, आप देख सकते हैं। अब हम इसमें से सारा पानी को छान के चना को अलग कर देंगे। तो चलिए इसको छान लेते हैं। ये देखिए, हमने इसको अच्छी तरह से छान लिया है। चलिए मैं आपको एक चना चेक करा के दिखाता हूँ। ये देखिए, ये बहुत ही अच्छी तरह से बॉयल हुआ है। अब हम इसको साइड में रख देंगे और बनाएंगे मसाला। अब हमें सबसे पहले चाहिए एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, थोड़ा सा कश्मीरी रेड चिली पाउडर, इसके साथ हमें चाहिए थोड़ा सा पानी। दोस्तों, ये नॉर्मल पानी है और इन सबको डालने के बाद इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। इसमें और कोई भी मसाला डालने की ज़रूरत नहीं है, इतना मसाला काफ़ी है। अभी हम इसको साइड में रख देंगे और एक कढ़ाई में लेंगे थोड़ा सा सरसों का तेल। तेल गर्म हो जाने के बाद इसमें डालेंगे गोटा जीरा, ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा अजवाइन, इसके बाद इसमें डालेंगे थोड़ा सा हींग, इसके बाद डालेंगे खूब सारा कड़ी पत्ता, इसके बाद इसमें डालेंगे हमारा बनाया हुआ मसाला। ये देखिए, हमने इसमें सारा मसाला को डाल दिया है। अब हम इसको थोड़ी देर अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे और थोड़ी देर बाद ये देखिए दोस्तों, हमारा मसाला फ्राई हो गया है। अब हम इसमें सारा उबला हुआ चना को डाल देंगे और चना को डालने के बाद इसको हम अच्छी तरह से मसालों में मिक्स कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारा चना अच्छी तरह से मसालों के साथ मिक्स हो गया है और दिखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है।
दोस्तों, अभी हम गैस को बंद कर देंगे और इसको एक दूसरे कटोरी में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो चलिए इसको एक दूसरे कटोरी में डाल देते हैं और इसको कटोरी में डाल के साइड में रख देते हैं। अभी हम चना में डालने के लिए लिया है एक प्याज, इसको छोटा छोटा करके काट लिया है। साथ में लिया है एक टमाटर, इसके साथ हमने लिया है एक कुकुम्बर, इसको भी काट लिया है और इसके साथ लिया है थोड़ा सा धनिया का पत्ता। अभी हम एक एक करके चने के ऊपर इसको डालते जाएंगे। ये हमने डाल दिया प्याज, ऊपर से डालेंगे कुकुम्बर, इसके बाद इसमें डालेंगे टमाटर और अभी हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा काला नमक, ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर और लास्ट में हम इसमें डालेंगे एक नींबू का रस। नींबू का हमने दो टुकड़ा कर दिया है। अब हम इसको निचोड़ के अच्छी तरह से इसका सारा रस को निकाल देंगे। ये देखिए, हमने नींबू का रस को इसमें डाल दिया है। अब हम इसका ऊपर थोड़ा सा धनिया पत्ता डालेंगे और इसको अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेंगे। दोस्तों, इसमें चाट मसाला और नमक डालने से और ऊपर से थोड़ा नींबू डालने के बाद ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और एकदम चटपटा लगता है। और ये देखिए दोस्तों, इसको मिक्स करते करते अभी अच्छी तरह से बन के रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं, दिख रहा है ना एकदम मार्केट जैसा। अब इसको आराम से घर में बना सकते हैं। तो चलिए इसको प्लेट में सर्व करते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमारा kala chana का चाट बन के रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं, ये दिखने में जितना अच्छा लग रहा है, ये खाने में भी उतना ज़्यादा टेस्टी लगता है। दोस्तों, मेरे बताए हुए तरीके से आप इसको एक बार घर में बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये बहुत पसंद आएगा। और आपको मेरा आज का ये रेसिपी कैसा लगा ये भी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं मेरा नेक्स्ट वीडियो में और एक नया रेसिपी के साथ। Thanks for watching my video friends.